Welcome back everyone. तो इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं डबल हेडर के सेकंड मैच के बारे में, जो कि खेला जाएगा नीदरलैंड वर्सेस बांग्लादेश के बीच। नीदरलैंड का आखिरी मैच हमारे लिए बहुत अच्छा गया था, जो कि ऑस्ट्रेलिया से था, और वो वाला मैच मैं जीता था पर्सनली साढ़े नौ लाख रुपए। जी हाँ, मैंने आपको प्रूफ भी शेयर किए थे Telegram Channel पे। जो लोग जुड़े हुए उनको तो मालूम ही होगा, जो नहीं जुड़े हुए उनके लिए चीज़ नहीं होगी, क्योंकि वो उनको जब तक यकीन नहीं होगा जब तक वो अपनी आंखों से प्रूफ नहीं देख लेते। प्रूफ है कि आपको मैंने पूरी वीडियो भेजी थी। तो नीदरलैंड का भी आखिरी मैच हमारा बहुत गए, आ, म, म, मतलब मस्त गया था। और उसके अलावा साउथ अफ्रीका का मैच था बांग्लादेश, मतलब बांग्लादेश का बोल सकता हूँ मैं, हालांकि साउथ अफ्रीका का आखिरी मैच तो पाकिस्तान से था, लेकिन बांग्लादेश का भी आखिरी मैच जो था वो साउथ अफ्रीका से था। और उस मैच में भी मैंने कम से कम छः के सात लाख के समथिंग विनिंग की थी, और उसका रीज़न था महमूदुल्लाह। सब ने ड्रॉप किया हुआ था, हमने पिक किया हुआ था और हमने लाजवाब विनिंग की थी। अब दोनों टीमें जो आज मैच खेल रही है ना, इनके पिछले दोनों पिछले जो मैचेस हुए उनमें हमने दोनों में अच्छी विनिंग की। तो कोशिश करेंगे ये वाला मैच में भी हम लोग बहुत अच्छा प्रॉफिट उठाएं। लेकिन देखिए, पहले वीडियो को ध्यान से देखना, क्योंकि जब तक आप वीडियो को ध्यान से नहीं देखोगे तब तक चीज़ें समझ में नहीं आएगी कि कैसी टीम बनेगी, कौन ट्रम्प कार्ड है। आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट काम है वीडियो को देखना, क्योंकि दोनों टीमें ऑलरेडी बाहर हो चुकी है टूर्नामेंट से, बांग्लादेश भी बाहर है और नीदरलैंड भी बाहर है। अब ये एक ऐसा मैच है जिसमें टीमें करेंगी एक्सपेरिमेंट, बेंच के प्लेयरों को लाया जाएगा प्लेइंग इलेवन में, या फिर टीमें इस तरीके से भी खेल सकती हैं कि वो पॉइंट्स टेबल में कम से कम फिफ्थ सिक्स पे तो बने ही रहे, सबसे एंडिंग पे नहीं जाना चाहिए, ना बांग्लादेश जाना चाहिए ना नीदरलैंड। तो मैच दोनों टीमों की तरफ से काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। अब वीडियो में हम लोग सारी चीज़ें देखेंगे कि नीदरलैंड के कौन से प्लेयर हैं जो बांग्लादेश के अगेंस्ट अच्छे हैं, बांग्लादेश के कौन से प्लेयर हैं जो नीदरलैंड के अगेंस्ट अच्छे हैं, और मैच के ट्रम्प कार्ड प्लस पॉइंट ये भी बता देता हूँ कि अगर आप इस वीडियो को पूरा देखते हो तो आप सबके लिए जो है ना दस हज़ार का ऐसा गिव अवे रहने वाला है जो कंफर्म है, मतलब विनर आएगा ही आएगा। अब विनर आएगा तो इसका मतलब है कि आप लोगों के लिए ये गिव अवे काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब इस गिव अवे को आप कैसे विन करोगे वो मैं आपको आगे बताऊंगा। बस सबसे पहला पॉइंट इतना ध्यान रखना, गिव अवे केवल उनके लिए है जो चैनल के सब्सक्राइबर्स हैं। अगर आपने नहीं किया है तो ज़रूर कर देना और वीडियो को लाइक कर देना, ठीक है। ये दो कंडीशन है जो मस्ट नीडेड है गिव अवे को विन करने के लिए। दस हज़ार का ये गिव अवे है क्या वो आगे देखेंगे। मैच की अगर मैं बात करता हूँ तो ये जो मैच होगा अट्ठाईसवां मैच होगा, और लाइव तो हॉट स्टार या टीवी पे स्टार स्पोर्ट्स पे आपको दिखे जाएगा। उसके अलावा ये ईडन गार्डन कोलकाता के अंदर मैच होगा, जहां पे टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप। अच्छा एक चीज़ और बता दूं, ये ओडीआई वर्ल्ड कप का सबसे पहले तो अपडेट तो अभी तक तो कोई आई नहीं है, कोई इंजर्ड वगैरह ऐसी कोई अपडेट है नहीं, तो अगर ऐसी आती है मैं इन्फॉर्म कर दूंगा टेलीग्राम पे। हाँ तो टेलीग्राम की बात कर रहा था, अभी आपने मेरी विनिंग देखी थी स्टार्टिंग में, ये Telegram Channel पे ही शेयर की थी और ये उसी टीम से थी जो मैंने आपको टेलीग्राम पे दी थी। तो जैसे अभी आप इस मैच की वीडियो देख रहे हो, साउथ ये बांग्लादेश और नीदरलैंड की, तो इसकी भी जो फाइनल टीम होगी ना वो भी टेलीग्राम पे मिलेगी। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, ज़रूर आपको ज्वाइन करना है और ज्वाइन करना ही है। और ये वाला मैच, क्योंकि मैंने पहला मैच जो ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड का था उसमें तो देखिए मैं लिटरली इन्वेस्टमेंट करूंगा नहीं, मेरा पर्सनली इन्वेस्टमेंट होगा भी इसी मैच में, बांग्लादेश और नीदरलैंड नीदरलैंड का जो मैच होगा इसी में। तो इसकी फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पे मिलेगी। ग्रैंड लीग तो मैं खेलूंगा नहीं क्योंकि स्मॉल लीग में मेरा इन्वेस्टमेंट है इस मैच में, तो ध्यान रखना, ठीक है। फाइनल टीम और पिच रिपोर्ट, क्योंकि ये वर्ल्ड कप का पहला मैच होगा इस वेन्यू पे, और साथ में बैटिंग ऑर्डर, कोई भी चेंजेस, कोई भी अपडेट, वो सब टेलीग्राम पे मिलेगी। डिस्क्रिप्शन में लिंक और कमेंट बॉक्स में लिंक है, जहां से आप चाहो ज्वाइन कर सकते हो। देखिए ओडीआई वर्ल्ड कप का इस वेन्यू पे पहला मैच होगा, श्रीलंका और इंडिया का मैच था ये, मतलब इस ओडीआई वर्ल्ड कप का नहीं है, पहले के मैचेस है, ठीक है। सो देखिए इस मैच की अगर मैं इस वेन्यू की अगर मैं बात करता हूँ ना, ये एक ऐसा विकेट है जो जनरली आपको एक बैलेंस विकेट दिखेगा, जहाँ बैटिंग भी अच्छी होती है और बॉलिंग भी अच्छी होती है। अगर मैं हिस्टोरिकली बात करता हूँ तो 65% विकेट मिलते हैं पेसर्स को और 35% विकेट मिलते हैं स्पिनर्स को। लेकिन स्टिल ये चीज़ आपके लिए अभी तो हिस्टोरिकली है, लेकिन पिच रिपोर्ट बताएगा आपको, क्योंकि फाइनल पिच रिपोर्ट तो टॉस के लगभग 15 या 20 मिनट पहले आती है और उसी हिसाब से आपको कॉम्बिनेशन भी बनाना पड़ता है। तो ये तो हिस्टोरिकली नेचर है वेन्यू का, लेकिन करंट पिच पे किस पिच पे मैच खेला जाएगा उसकी रिपोर्ट आपको, मतलब अगर देखिए जो मैं वीडियो में बता रहा हूँ उससे डिफरेंट होती है तो मैं इन्फॉर्म कर दूंगा टेलीग्राम पे। अगर जो मैं वीडियो में बता रहा हूँ सेम पिच रिपोर्ट होती है तो फिर मुझे शेयर करने की जरूरत ही क्या आ रही है, ऑब्वियस ही बात है ना। तो अगर मैं इस पिच रिपोर्ट की बात करता हूँ ना, सो गाइस देखिए यहाँ पे टोटल मैचेस खेले गए तीस, अठारह मैच जीती है बैटिंग फर्स्ट और बारह मैच जीती है बॉलिंग फर्स्ट। अट्ठारह मैच जीती है, मतलब आराम से काफ़ी बड़ा आंकड़ा है विनिंग का। तो मेरे अकॉर्डिंग देखिए जो भी टीम पहले बैटिंग करेगी ना उसकी विनिंग के चांसेस ज़्यादा है, और अभी आपने देख ही लिया होगा क्यों, उसका रीज़न है। इवन एक और प्लस पॉइंट देखते हैं, आखिरी जो मैच था ना, यहाँ पे लास्ट के चार मैच में तीन मैच वो जीती जिसने पहले बैटिंग की है। अब देखिए पिच रिपोर्ट भी कई बार क्या होता है, जब स्लो विकेट होती है ना तो टीम क्या करती है, पहले बैटिंग ले लेती है, और बैटिंग विकेट होता है तो क्या करती है टीम चेजिंग करना पसंद करती है। तो कुछ भी हो सकता है, टॉस का तो अभी बताना फिक्स है नहीं, लेकिन अकॉर्डिंग टू लास्ट के कुछ मैचेस टीम की पहले बैटिंग आनी चाहिए और उसका प्रूफ आपके स्क्रीन के सामने, क्योंकि यहाँ पे देखोगे इंडिया ने ऑस्ट्रेलिया को हराया था, ऑस्ट्रेलिया कमज़ोर टीम नहीं है। इंग्लैंड ने इंडिया को हराया था, इंडिया भी कमज़ोर टीम नहीं है। इंडिया ने श्रीलंका को हराया, श्रीलंका थोड़ी कमज़ोर है, बट स्टिल आपको समझ में आ गया होगा कि कहना मैं क्या चाहता हूँ। उसके अलावा यहाँ 280 से 290 का एवरेज स्कोर है, और क्योंकि दोनों टीमों में अच्छे बैट्समैन भी है, जैसे अगर आप एडवर्ड हो गया, नीदरलैंड की बात करो, ऑडवर्ड हो गए, विक्रम विक, चलो इसमें तो फिर भी चलो अच्छे नहीं है नीदरलैंड में। इनके पास जैसे बस डेलीडे, कॉलिन एक्रेमैन, स्कॉट एंगलब्रेस्ट और एडवर्ड, ये चार ये चार प्लेयर बहुत अच्छे हैं। और इनके पास अगर आप डिफरेंशियल देखोगे हिटिंग में तो ऑडवर्ड हो गए, विक्रमाजीत सिंह हो गए, ये भी अगर कोई भी टिक गया तो ये भी अच्छा खासा पॉइंट दे देंगे। तो उम्मीद लगा लेना आप लोग 280 से 290 का या 250 तो कम से कम उम्मीद लगाओगे, कोई सी भी बैटिंग करे, चाहे बांग्लादेश करे चाहे नीदरलैंड, क्योंकि दोनों टीमें अच्छी है, इक्वल लेवल की टीमें बोल सकता हूँ मैं। आखिरी मैच में 15 विकेट गए थे, जिसमें 10 विकेट पेसर्स ने लिए, 5 स्पिनर्स ने। और एक चीज़ ये ध्यान रखना, पेसर्स आपके लिए स्पिनर्स मतलब पेसर्स जो बॉलर होंगे ना वो फर्स्ट इनिंग में भी इंपॉर्टेंट होंगे और सेकंड इनिंग में भी इंपॉर्टेंट होंगे, लेकिन स्पिन बॉलर आपके लिए फर्स्ट इनिंग से ज़्यादा सेकंड इनिंग में इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। उसके अलावा अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पे स्कोरिंग पैटर्न की, तो देखिए 250 से 299 के बीच 11 बार स्कोर हुआ है, 11 बार। तो यही रीज़न है मैंने बताया आपको कि 250 तो कम से कम बनने ही चाहिए। उसके बाद फॉर्म की बात आती है, इक्वल फॉर्म है और इक्वल टीम भी है ये। पाँच में से चार लॉस एक विन और सेम पाँच में से चार लॉस एक विन। दोनों टीमों में देखिए बांग्लादेश थोड़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, नीदरलैंड कमज़ोर है थोड़ी बांग्लादेश से, हालांकि उतनी कमज़ोर भी नहीं बोलूँगा, इसलिए मैंने सिक्सटी फोर्टी का आंकड़ा दिया है। तो चांसेस ज़्यादा ही है कि विनिंग जो है बांग्लादेश करनी चाहिए। दोनों टीमों के एक एक मैच हुआ है जिसमें एक एक टीमों ने विन भी किया है। सो अगर यहाँ से हम बात करते हैं प्लेइंग इलेवन की, तो मेरे अकॉर्डिंग तो कोई चेंज होना नहीं चाहिए, क्योंकि सारे प्लेयर अपनी तरफ से बेस्ट ही थे। हाँ, लेकिन ये है कि यार देखिए ये टीम ऑलरेडी इनको भी पता है कि अब हम लोग नहीं जीतेंगे, इनको पक्का पता है कि अब किसी हालत में क्वालिफाई नहीं करेंगे, मतलब जीतना हारना तो चलो चलेगा, लेकिन क्वालिफाई ये कंफर्म है कि ये नहीं करेंगे हंड्रेड परसेंट। तो ये क्या कर सकते हो, जो बेंच में ये चार प्लेयर है ना, जैसे तंजीम साकिब, मेहदी हसन, तौहीद, तो ये दोनों तो चलो ये तीन तो खेल लिए। तंजीम साकिब को इन्होंने मेंशन किया था, आ, मतलब स्कोर में ऐड किया था, लेकिन मौका अभी तक मिला नहीं है। बाकी तस्कीन तो चलो इंजर्ड है, इनकी इंजरी की अभी तो कोई अपडेट आई नहीं है। तौहीद और मेहदी हसन तो फिर भी मैच खेल लिए। अब ये तंजीम साकिब को ये टीम मौका दे सकती है, ये एक चेंज आपको मोस्टली देखने को मिल सकता है। सो, और वो भी मिलना चाहिए मेरे अकॉर्डिंग, या तो मुस्ताफिजुर की जगह पे, क्योंकि पता है भाई मुस्ताफिजुर बेहतरीन है, बट अब कोई मतलब नहीं है ना, खेलने का भी कोई मतलब नहीं है। आ, जैसे साउथ अफ्रीका ने रबाडा को दिया था रेस्ट, लेकिन वो तो उनको पता था कि यार मैच उतना कुछ खास है नहीं, तो बड़े प्लेयर को आराम से वो ड्रॉप कर सकते हैं। इस मैच में इनके लिए भी मैच ये खास नहीं है, बस ये है कि ये पॉइंट्स टेबल में ऊंचे रहने के लिए नीदरलैंड से कम से कम ऊपर रहे, श्रीलंका से तो नहीं रह पाएंगे क्योंकि वो ऑलरेडी अच्छा परफॉर्मेंस दिखा चुकी है। तो सेकंड लास्ट पोजीशन के लिए लड़ाई होगी इस मैच में, तो कंफर्म है। तो देखिए लिटन दास, तंजीद तंजीद हसन ओपन, नजमुल शांतो वन डाउन, फिर शाकिब, मुशफिक, महमूदुल्लाह, मेहदी हसन, नसूम, हसन महमूद, मुस्ताफिजुर की जगह तंजीम दिख सकता है और शोरीफुल। अब देखिए लेफ्टी राइटी देखते हैं। लेफ्टी राइटी की अगर मैं बात करता हूँ, एक दो तीन, तीन लेफ्टी है वो भी बराबर लाइन में, तो इसका मतलब है कि आर्यन दत्त और कॉलिन एक्रेमैन ने काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल अदा करने वाले हैं, स्पेशली आर्यन दत्त, क्योंकि वो एक बहुत अच्छा ऑफ स्पिनर है और बहुत शानदार विकेट टेकर भी है।
और क्योंकि ओपनर वो, वो भी ओपन करेगा, ये भी ओपन करेगा, तो तंजीद हसन वैसे भी कुछ खास प्लेयर है नहीं, तो ये विकेट मोस्ट लाइकली फेंक ही देगा। हाँ, तो और नजमुल हुसैन शांतो की फॉर्म अच्छी है नहीं, तो कोलिन एक्रेमैन और आर्यन दत्त को किसी हालत में ड्रॉप मत कर देना, चाहे बैटिंग आए टीम की चाहे बॉलिंग आए, मस्ट नीडेड प्लेयर है वो, ठीक है। तो और इस टीम की तरफ से इंपॉर्टेंट प्लेयर कौन कौन से हैं देखा जाए तो देखिए केवल एक प्लेयर को हटा दो तंजीद को, और अगर फॉर्म के बेस पे देखोगे तो शांतो को हटा दो, बाकी सारे प्लेयर अच्छे हैं इनके पास। बाकी फिर भी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर में शाकिब है, मेहदी हसन मिराज है, नसूम काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। नसूम इसलिए इंपॉर्टेंट होगा क्योंकि ये एक ऐसा विकेट है जहां सामने पहला पॉइंट तो ये कि नीदरलैंड में most of the player right ही है, और राइट ही को आपको पता है out most of the time जब स्लो विकेट अगर हो जाता है ना तो फिर वही करता है, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स या लेग लेग ब्रेक या लेफ्ट आर्म मीडियम पेसर। तो अगर टीम की पहले बॉलिंग आती है बांग्लादेश की तो ये नसूम अहमद आपके लिए इतना शानदार ट्रम्प कार्ड होगा कि शायद इससे बेस्ट ट्रम्प कार्ड होगा नहीं कोई। देखिए शाकिब अल हसन भी सेम काम करेगा, लेकिन शाकिब तो ऑलरेडी लोगों ने लिया हुआ भी होगा, और शाकिब तो कैप्टन होगा लोगों का या वीसी होगा, क्योंकि बस लीड कैप्टन होगा या फिर ये, और ये कैप्टन नहीं होगा तो ये वीसी होगा, वो वो कैप्टन होगा, यही होगा, क्योंकि कैप्टन वाइस कैप्टन में तो झंझट ही नहीं है इस मैच में। कैप्टन लीड ही अगर आप कर रहे हो तो फिर वीसी इसको कर देना, इसको कैप्टन कर रहे हो तो उसको वीसी कर देना, दोनों अपनी जगह बेस्ट हैं। तो कैप्टन वाइस कैप्टन में तो दिक्कत हो गई नहीं। आपके लिए मेन ट्रम्प कार्ड नसूम अहमद है, महमूदुल्लाह वगैरह सब लेंगे आप, कोई मतलब नहीं है इनको ट्रम्प कार्ड बताने से। हसन महमूद टीम की पहली बॉलिंग पे डेथ ओवर्स में आएगा, विकेट टेकर है। शोरीफुल भी सेम काम करेगा। प्लेयर तो देखिए सारे ही अच्छे हैं इसमें, खराब तो बस मैं एक ही बोलूंगा तंजीद, वो भी फॉर्म के कारण, और शांतो को फॉर्म के कारण, और तंजीद उतना कुछ खास एक्सपीरियंस प्लेयर है नहीं। हाँ ग्रैंड लीग वगैरह में तंजीद को ट्राई करना, क्योंकि सेम काम, क्योंकि सारे लोग जो है क्या करेंगे तंजीद का यही सोचेंगे कि भाई अच्छा प्लेयर तो है नहीं, लेकिन ग्रैंड लीग में ये चीज़ें काम करेगी। काफ़ी कम सिलेक्टेड होगा, और मान लो कि आपने लिया एज ए नॉर्मल प्लेयर ही मान लो चालीस रन भी बना दिया तो dream team में आएगा, और dream team में आएगा तो आपकी टीम में होना चाहिए अगर ग्रैंड लीग खेल रहे हो तो, तो वो वाला सीन है, ठीक है। उसके बाद हम बात मेन बॉलर देखोगे ना तो नसूम, हसन, मुस्तफिजुर, शोरीफुल, मेहदी और शाकिब, ये इनके छः मेन बॉलर है। बेंच में तंजीम है, देखते हैं खेलेगा कि नहीं। शोरीफुल तो कंफर्म करेगा, अब किसके साथ करेगा ये कंफर्म नहीं है। मुस्ताफिजुर खेलेगा तो उसके साथ, वरना तंजीम। मेरे अकॉर्डिंग खेलना चाहिए तंजीम को। डेथ में मुस्ताफिजुर, तंजीम जो भी खेलेगा, हसन और शोरीफुल के साथ। अब हम देखते हैं कि मोस्ट ऑफ द प्लेयर देखिए नए हैं, अगेंस्ट नीदरलैंड ज़्यादा मैच है नहीं। शाकिब क्योंकि काफ़ी बड़ा प्लेयर है, महमूदुल्लाह भी, इनके मैचेस से। बाकी लिटन का पहला मैच होगा अगेंस्ट नीदरलैंड, तंजीद का पहला मैच होगा, और इवन नजमुल हुसैन शांतो का भी पहला मैच होगा। शाकिब ने दोनों मैचेस खेले, जो एक मैच बांग्लादेश जीती वो भी खेला है और हारी वो भी खेला है, और दोनों मैचेस में ठीक ठाक परफॉर्मेंस है। फर्स्ट मैच में और भी अच्छा परफॉर्मेंस था। मुशफिक ने भी दोनों मैचेस खेले, दोनों में फ्लॉप रहा है। महमूदुल्लाह ने एक मैच खेला, अट्ठाईस रन का स्कोर है। मेहदी हसन मिराज ने काफ़ी मैचेस खेले। अब आप बोलोगे कि यार ये तो आप दो ही स्कोर कार्ड दिखाए थे हेड टू हेड वगैरह का, ठीक है। आपके मन में एक क्वेश्चन आ रहा होगा ना कि भाई यहाँ पे तो दो ही मैचेस थे, ठीक है, बांग्लादेश और नीदरलैंड के दो ही मैचेस हैं। तो मेरे भाई देखिए ये मैचेस जो है ना इनके मेहदी हसन मिराज के, ये टी ट्वेंटी के भी मैचेस मैंने ऐड किए ताकि आपको दिक्कत ना आए कि भाई आ, क्योंकि कई बार क्या होता है ना प्लेयर खेलते नहीं है। फॉर एग्जांपल के लिए अब क्योंकि ये शांतो जैसे प्लेयर तो आए नए हैं, तंजीद भी अभी आए, ये लिटन का भी पहला ही मैच है, इन्होंने टी ट्वेंटी भी नहीं खेले हैं। मेन पॉइंट ये है ना। अब मेहदी हसन मिराज क्या है, इन्होंने टी ट्वेंटी के मैचेस भी खेले, इसलिए मैंने ऐड कर दिए हैं, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे नसूम अहमद है, नसूम अहमद का भी पहला मैच होगा, ठीक है, और हसन महमूद का भी। इन्होंने मैचेस ही नहीं खेले, ये मैचेस खेले जैसे अब ये देख लो मुस्ताफिजुर ने भी मैचेस खेले और ये शोरीफुल ने भी मैचेस खेले, तो जो खेले मैं ऐड करूंगा, वो चाहे वो टी ट्वेंटी हो चाहे वो ओ डी आई हो, जो मुझे मिलेगा कि हाँ यार मेरे यूजर को अच्छी इन्फॉर्मेशन मिलेगी मैं ऐड करूंगा, उसमें कोई डाउट ही नहीं है, ठीक है। सो गाइज यहाँ से हम बात करते हैं ये नसूम की, तो पहला मैच है, और हसन महमूद की, तो इनका भी पहला मैच है। बाकी मैं मुस्ताफिजुर है ना, ये तो हमेशा ये शाकिब, महमूदुल्लाह, मतलब ये मोस्ट ऑफ दी प्लेयर क्या मैचेस खेले रहते हैं, स्मिथ ले लो, कोहली ले लो, मोस्ट ऑफ दी टीमों के अगेंस्ट मैचेस होता ही है, चाहे कोई भी नई टीम हो, कितना भी पुराना मैच दिखेगा लेकिन दिख जाएगा। तो मुस्ताफिजुर का भी सेम हाल है, इन्होंने भी बहुत मैचेस खेले और शोरीफुल ने भी तीन मैच खेले जिसमें तीन विकेट इन्होंने निकाले हैं। फॉर्म तो देखिए प्लेयरों की काफ़ी ठीक ठाक मैं बोलूँगा, मुस्ताफिजुर की हालांकि उतनी कुछ खास है नहीं, लेकिन मुस्ताफिजुर भी काफ़ी अच्छे प्लेयर बनेंगे अगर टीम की पहली बॉलिंग आई तो, क्योंकि वो डेथ में आ जाता है। शोरीफुल तो चलो बैटिंग पे भी विकेट ले लेता है और बॉलिंग पे भी, और ये कोई इतनी खास टीम है नहीं, तो शोरीफुल को मैं ड्रॉप करने के लिए मना करूँगा। बाकी ये बेंच के चार प्लेयर है, चारों के अगेंस्ट मतलब एक भी मैच नहीं अगेंस्ट नीदरलैंड और वेन्यू पे भी। अब हम बात करते हैं, और ये वेन्यू पे भी पहला मैच है सबका। अब सबसे पहले हम बात करते हैं आखिरी मैच की। टीम आखिरी मैच हार के आ रही है और साउथ अफ्रीका से इनका मैच था जिसमें हाईएस्ट स्कोरर महमूदुल्लाह थे, उसके अलावा हाईएस्ट स्कोरर अगर आप देखोगे तो लिटन दास थे। बॉलिंग अटैक में दो विकेट हसन महमूद, एक शोरीफुल, एक मेहदी और एक शाकिब अल हसन, ठीक है। बाकी मेन बॉलर देखिए मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, छः मेन बॉलर है, हसन, शाकिब, शोरीफुल, मेहदी हसन, मुस्ताफिजुर और नसूम। महमूदुल्लाह बॉलिंग तभी करेगा जब सामने लेफ्टी ज़्यादा हो। अगर लेफ्टी ज़्यादा नहीं है या मान लो कि लेफ्टी जैसे सामने विक्रमजीत सिंह है, ठीक है, तो विक्रमजीत सिंह मान लो आउट ही नहीं हो रहा है, आउट ही नहीं हो रहा है, तो उस केस में ऑफ ब्रेक बॉलर आएगा और वो आने वाला है आपका महमूदुल्लाह, ठीक है। ये चीज़ ध्यान रखना, महमूदुल्लाह ज़्यादातर बॉलिंग नहीं करता है। हाँ ये कि अगर ये लोग एक्सपेरिमेंट मोड पे आ जाए तो मैं बोल नहीं सकता हूँ, वरना महमूदुल्लाह बॉलिंग तभी करेगा जब सामने लेफ्टी हो या फिर वो बहुत अच्छा लेफ्टी खेले जा रहा हो, तब जाके बॉलिंग मिलेगा। सातवां ऑप्शन है ये बंदा, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं सेकंड मैच की। इस मैच में देखिए तंजीद ने काफ़ी बेहतरीन परफॉर्मेंस दिखाया था और इसीलिए मैं बोलूँगा ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करें, क्योंकि स्मॉल लीग में तो क्या होता है ये प्लेयर को जब लेते हैं ना तो भाई विकेट फेंक दिया तो आपका एक प्लेयर ख़राब है, क्योंकि इनको लेता ही नहीं है कोई और लेने का मन भी नहीं करता, क्योंकि देखिए आपको पता ही है कि जब सामने अच्छे अच्छे प्लेयर हमारे पास अवेलेबल हो तो इनसे बेहतर तो हम उनको लेंगे।
बाकी यहाँ स्मॉल लीग की टीम में ट्राई कर सकते हो, जैसे बांग्लादेश को वन साइडेड विन करवा रहे हो तब ट्राई कर सकते हो, या बांग्लादेश की तरफ से वन साइडेड विन में मान लो आर्यन दत्त को अपनी ले रहे हो तब ट्राई कर सकते हो। प्लेयर अच्छा है तभी तो आए ना भाई, बट वही बात है ना कि विकेट कब फेंकेगा ये पता नहीं होता है। और फिर अब इस मैच में तो एक और बड़ा पॉइंट आ गया है कि सामने off break directly power play में आ रहा है आर्यन दत्त, जो बहुत अच्छा है। तो मैं मना तो करूंगा नहीं, लेकिन स्मॉल लीग में ये रिस्की प्लेयर है। उसके बाद यहाँ से शांतो है जो काफ़ी गंदी फॉर्म से आ रहा है, बंदा प्लेयर अच्छा है लेकिन फॉर्म काफ़ी ख़राब है। मेहदी हसन फॉर्म देखिए ऐसी होती है ना कि फॉर्म नहीं होती ना जब प्लेयर की, तो फिर वो कितना भी अच्छा हो उसका परफॉर्मेंस नहीं आता है। अभी अगर आप वुमेन्स बीबीएल देखते हो तो आपको एक प्लेयर का नाम बता रहा हूँ, बी स्मिथ। बी स्मिथ बहुत अच्छी प्लेयर है, बॉलिंग भी करेगी, बैटिंग भी वन डाउन, लेकिन बॉलिंग से विकेट नहीं और बैटिंग आते फ्लॉप, तो वो वाला सीन इनके साथ हो रहा है। प्लेयर बहुत अच्छा है लेकिन परफॉर्मेंस नहीं आ पा रहा है। उसके बाद मेहदी हसन मिराज है, तौहीद है, मुशफिक है, ये परफॉर्मेंस था बैटिंग से। और बॉलिंग में देखोगे मेहदी ने दो और एक मिला था हसन महमूद को। थर्ड मैच की बात आती है, ये वाला मैच भी ये टीम हारी थी, इन्होंने मैच ही एक जीता है बस, और वो श्रीलंका के अगेंस्ट था, ठीक है। आ, तो ये गाइस देखिए इस मैच में हाईएस्ट स्कोरर थे मुशफिकुर रहीम और शाकिब। महमूदुल्लाह का हर मैच में परफॉर्मेंस है और बंदा बहुत अच्छा प्लेयर है। और बॉलिंग में दो विकेट, एक शाकिब ने और एक मुस्ताफिजुर ने। अब हम बात करते हैं सेकंड टीम की, जो नीदरलैंड की टीम है, जो बांग्लादेश जितनी स्ट्रॉन्ग तो नहीं है लेकिन टक्कर दे देगी, क्योंकि जब साउथ अफ्रीका जैसी स्ट्रॉन्ग टीम को हरा के आ रही है तो बांग्लादेश साउथ अफ्रीका से स्ट्रॉन्ग तो है भी नहीं, तो टक्कर का मुकाबला देखने को मिलेगा। इसलिए मैंने आपको बोला है कि वैसे तो सिक्सटी फोर्टी का आंकड़ा है विनिंग का, बट ये भाई बहुत अच्छी टीम है। बस इनका माइनस पॉइंट ये है कि जब विकेट फेंकने पे आते हैं ना प्लेयर, तो फिर बस डायरेक्टली जाते हैं, छड़ी लगती है। जैसे ऑस्ट्रेलिया ने इनकी आपने देखा ही होगा कि नब्बे रन पे ऑल आउट हो गए थे शायद, ये वो वाला सीन कर देते हैं जब विकेट फेंकने पे आते हैं तो। और जब रोकने पे आते हैं तो फिर वही बहुत अच्छा भी दिखाते हैं। और स्पेशली ये स्कॉट साइब्रेंड जो है ना, ये भाई बंदा बड़ा अच्छा है। श्रीलंका के अगेंस्ट अगर आपने मैच देखा हो तो इस बंदे ने अकेले ने गेम थामा हुआ था। तो देखिए विक्रमाजीत सिंह मैच ऑडवर्ड के साथ ओपन, फिर कॉलिन एक्रेमैन, फिर बस डेलीडे, साइब्रेंड है, स्कॉट एडवर्ड है, तेजा निदामानुरु, लोगान वेनबिक, रोलेव वंडर मार्वे, आर्यन दत्त और पॉल वैन मैक्रीन। ये एक्सपेक्टेड लाइनअप बैटिंग ऑर्डर के अकॉर्डिंग। लेफ्टी राइटी देखते हैं तो केवल एक लेफ्टी है, मतलब वहां से चांसेस काफ़ी कम है महमूदुल्लाह के बॉलिंग के, क्योंकि ऑप्शंस में ऑलरेडी मेहदी हसन मिराज है जो ऑफ ब्रेक है, जो प्रॉपर बॉलिंग के बेस पे खेलेगा। सब राइटी है, इसका मतलब ये नसूम अहमद आपके लिए मस्ट नीडेड प्लेयर है। अब देखते हैं आप रिस्क ले सकते हो नहीं ले सकते हो, क्योंकि वो बहुत अच्छा काम करेगा इस मैच में, ठीक है। मेन प्लेयर देखोगे तो कोलिन है, बेस्ट डेलीडे है, स्कॉट एडवर्ड है। विकेट कीपिंग में तो चलो टीम की जो भी पहले बैटिंग आई, जैसे मान लो कि बांग्लादेश बैटिंग करे तो लिटन भी अच्छा है, मुशफिक भी अच्छा है, और ये बैटिंग करे तो स्कॉट भी ले सकते हो। मतलब तीनों अच्छे ऑप्शन है आपको, लेकिन लेना या तो एक है मैक्सिमम दो, तीनों के साथ मत जाना, क्योंकि ऑलरेडी ऑलराउंडर सेक्शन में यार बस डेलीडे, शाकिब अल हसन और ये आपका कोलिन एकरमैन जैसे बेहतरीन प्लेयर हो तो फिर विकेट कीपिंग में, और लिटन दास जैसा प्लेयर तो विकेट कीपिंग करता भी नहीं है, तो उनको तो केवल बैटिंग बैकअप पे लो, और वो भी जब आप बांग्लादेश से उम्मीद लगा रहे हो कि वो जीतेगी तब लो, ठीक है। उसके बाद तेजा निदामारू, उनके बाद लोगान रोल, ये तो प्लेइंग इलेवन तो हो ही गई। मेन प्लेयर देखिए Ackermann, Bas de Leede, Scott Edward, Logan van Beek, और अगर टीम पहले बॉलिंग करती है तो पोल वैन मेरक्रिन डेथ ओवर्स के कारण, और एक आर्यन दत्त लेफ्टी क्योंकि तीन तीन है उसमें, इसलिए इनकी टीम की तरफ से भी हो सकता है कि ये बेंच के प्लेयरों को मौका दे दे, क्योंकि इनको भी पता है कि भाई अब तो गेम फिनिश है, अब कम से कम बेंच के प्लेयरों को मौका दिया जाए। तो मैं भी इन चारों में से कोई भी खेल सकता है, कौन खेलेगा ये बताना बड़ा डिफिकल्ट है, क्योंकि भाई टीम का मैनेजमेंट डिसाइड करेगा ना खेलेगा कौन। चांसेस ये बनते हैं कि ऑलराउंडर को क्लियर करने के लिए साकिब जुल्फिकार में भी खेल ले, या बैटिंग को मजबूती देने के लिए, अब क्योंकि विक्रमजीत सिंह अच्छी फॉर्म में नहीं है ना, मैक्स ओडोड अच्छी फॉर्म में, उनको हटा के वेस्ले बरेसी को ले ले। बॉलिंग बैकअप देखोगे तो बॉलिंग में तो लेकिन सारे ही अच्छे हैं, तो बॉलिंग में मेरे अकॉर्डिंग चेंज नहीं होगा। Aryan Dutt, Logan van Beek, Colin Ackermann power play में आएंगे, ये दो चेंजेस की पॉसिबिलिटी बनती है बस। बस डे लीडे कंफर्म डेथ में आएंगे, कंफर्म क्या हंड्रेड परसेंट आएंगे। उसके बाद लोगान वैन बीक और आ, उसके अलावा कॉलिन एकरमैन डेथ में आएंगे इनके साथ। अब हम देखते हैं कि किस प्लेयर का कैसा रिकॉर्ड है अगेंस्ट बांग्लादेश। अब इनके मोस्ट ऑफ द प्लेयर क्या है, पहला मैच खेल रहे हैं, जिसमें Vikramjit, Max O'Dowd, Colin Ackermann और बस डे लीडे चारों का पहला मैच है। बाकी सबका ही पहला मैच है, किसी ने भी अगेंस्ट बांग्लादेश मैच नहीं खेला है। वो जो मैच था वो नीदरलैंड की टीम पूरी चेंज है। पहले आपको काफ़ी प्लेयर थे इनके पास, नाम तो मुझे याद, पीटर सिलार शायद आपको याद हो, तो वो वाले प्लेयर थे, पीटर सिलार जैसे प्लेयर, तो वो पूरे प्लेयर चेंज हो चुके हैं। तो ये नई प्लेइंग इलेवन है और ये बस डे लीडे अभी आए तो है ही भाई, दो साल तो इस बंदे को हुए हैं। वर्ल्ड कप में तो देखा था इस बंदे को, उससे पहले मैचेस खेले थे लेकिन उतना हाईलाइटेड नहीं था। अब जाके इनकी लाइनअप हुई है। वंडर मार में भी साउथ अफ्रीका का प्लेयर है जो अभी नीदरलैंड से खेल रहा है, तो इनके कुछ प्लेयर तो ऐसे भी है, ठीक है। आ, उसके बाद हम बात करते हैं बेंच की, तो ये बेंच के प्लेयर है। अब देखिए वेस्ले बेरेसी ने वो दो मैच थे ना, उसमें खेला था। ये जो खेलता है ना मैं लिखता भी हूँ, जो खेलेगा मैं लिखूंगा, जो नहीं खेलेगा मैं कहाँ से लिखूँ, जो ज़्यादा मैच खेलेगा मैं ज़्यादा लिखूंगा, जो कम खेलेगा मैं कम लिखूंगा। इसका एक मैच इस वेन्यू पे जिसका मैंने एक बंदा है जिसने मैच खेला मैंने लिखा है। उसके बाद हम बात करते हैं प्लेइंग इलेवन की, तो आखिरी मैच ये हार के आ रहे हैं। देखिए ये सोलह रन है, ठीक है, छः को हटा देना। विक्रमाजीत सिंह पच्चीस रन स्कोर किया और ये सबसे हाईएस्ट स्कोरर थे। और बॉलिंग की बात आती है, वैन बीक चार, बस लीडे दो और दत्त एक। उसके अलावा उसके सेकंड मैच की बात आए तो दत्त ने तीन लिए, दत्त इंपॉर्टेंट होगा, तीन तीन लेफ्ट ये सामने, जिसमें शा ये शांतो और तंजीत तो तंजीत तो चलो फिर भी ठीक ठाक फॉर्म में, शांतो तो बिल्कुल ही खराब फॉर्म में चल रहा है। तो आर्यन दत्त बहुत इंपॉर्टेंट होगा क्योंकि एक तो ये दस ओवर कंफर्म देगा और डेथ ओवर्स में और आता है, ये कुछ ओवर लेके आता है, हालांकि कंफर्म नहीं है लेकिन एक दो ओवर लेके आता है ये। बैटिंग में इस मैच में साहिब, ये श्रीलंका के अगेंस्ट मैच था, इन दोनों ने अच्छी इनिंग खेली थी। ये वाला मैच ये टीम जीती थी, ये अगेंस्ट साउथ अफ्रीका था और बहुत अच्छे तरीके से लोग जीते थे। बैटिंग में स्कॉट एडवर्ड सबसे ज़्यादा स्कोर किया था। अब हम बात करते हैं गिव अवे की।
सो गाइस देखिए गिव अवे बड़ा सिंपल है। सबसे पहले तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो जिन्होंने नहीं किया है, क्योंकि प्राइज उन्हीं को मिलेगा जो सब्सक्राइबर है। और वीडियो को लाइक कर देना। इस वीडियो में कम से कम टारगेट रखते हैं 2000 लाइक्स का, ज़्यादा टारगेट नहीं है और मुझे उम्मीद है आप लोग करवा दोगे, ठीक है। अब देखिए गिव अवे, ये दस हज़ार का जो गिव अवे है ना, ये कैसा है, ये दस लोग विन करने वाले हैं और ये वो लोग विन करेंगे जो सबसे पहले आंसर करेंगे। अब आप अब आप बोलोगे कि भाई आंसर करे क्या, क्वेश्चन क्या है। तो गाइस देखिए मैं आपसे दो क्वेश्चन पूछ रहा हूँ। पहला क्वेश्चन तो ये कि आपको बताना है इस मैच में सबसे कम फैंटेसी पॉइंट किस प्लेयर के होंगे, सबसे कम फैंटेसी पॉइंट। और अगला जो वर्ल्ड कप का मैच होगा, अब मैं नाम नहीं बताऊंगा, आप जाके देख लेना कौन सा अगला वर्ल्ड कप का मैच है, इंडिया और इंग्लैंड का है शायद, ठीक है, इंडिया इंग्लैंड का मैच है या जो भी आप देख लेना, मेरे अकॉर्डिंग इंडिया इंग्लैंड ही है। तो आप जा, जाना और उस मतलब इसी कमेंट में, इसी कमेंट में आपको ये लिखना है कि इस मैच में सबसे कम फैंटेसी पॉइंट किस प्लेयर के होंगे, यानी ये लिख देना लोवेस्ट फैंटेसी पॉइंट प्लेयर का नाम। और आपको बताना है इंडिया की एग्जैक्ट प्लेइंग इलेवन क्या होगी और इंग्लैंड की एग्जैक्ट प्लेइंग इलेवन क्या होगी। अगर आपका ये आंसर सही आता है, जिसके चांसेस बहुत हाई आने के, क्योंकि इंडिया की प्लेइंग इलेवन भी एक्सपेक्टेड सबको मालूम होती है और इंग्लैंड के भी मोस्ट ऑफ द प्लेयर को मालूम होती है, मोस्ट ऑफ द यूजर्स को, प्लेयर तो खेलेंगे, ठीक है। तो अगर आपका आंसर सही आता है ना, देखिए आंसर इसमें आने के बहुत हाई चांसेज है, इसमें विनर कंफर्म आने वाले हैं। अब मान लो विनर आ जाते पंद्रह बीस, तो क्या मैं सबको प्राइज दूंगा? बिल्कुल भी नहीं। प्राइज मिलेगा केवल दस लोगों को और उन लोगों को जो सबसे पहले आंसर देंगे। मान लो आपने अभी मान लो ये मैच दो बजे स्टार्ट होगा, आपने आंसर दिया दस बजे, मान लो आपने दस बजे आंसर दिया और एक बंदा है जिसने नौ बजे आंसर दिया, ठीक है, दस बंदे ऐसे जिन्होंने नौ बजे दस बजने से पहले पहले आंसर दे दिए, दस बंदे मान लो, और फिर ग्यारहवां बंदा है जिसने दस बजे के बाद दिया, तो जो पिछले दो स्टार्टिंग में जिन्होंने आंसर दिया ना वो विनर होंगे। तो इसका मतलब है कि जब भी मेरी वीडियो आए ना, तुरंत देखा करो, तुरंत लाइक किया करो, तुरंत कमेंट किया करो, तुरंत चीज़ों को समझा करो और गिव अवे को विन कर लिया करो। और इतना सिंपल गिव अवे दे रहा हूँ ना कि शायद आपको कोई नहीं देने वाला है। एग्जैक्ट लाइनअप देना ज़्यादा मुश्किल है नहीं, और एक ही तो क्वेश्चन होता है लोवेस्ट फैंटेसी पॉइंट, बस ये चेंज होता रहेगा, किसी में हाईएस्ट विकेट आ जाएंगे, किसी में मोस्ट फैंटेसी पॉइंट आ जाएंगे, किसी में सबसे ज़्यादा रन आ जाएंगे, वो वो चेंजेस करता रहूँगा मैं, वो फिर मैं आपको बताता भी रहूँगा, ठीक है। तो ध्यान रखना, टेलीग्राम पे अब आप ज्वाइन कर लो क्योंकि फाइनल टीम तो टेलीग्राम पे ही मिलेगी, लिंक डिस्क्रिप्शन में मैंने दिया हुआ है, फटाफट से आ जाओ, ठीक है। और अब मुझे बताने की भी जरूरत नहीं है क्योंकि आपको सारी चीज़ें बता चुका हूँ, बैटिंग ऑर्डर हो गया और कितना इंपॉर्टेंट ये टॉस के ऊपर गेम रहने वाला है, ये भी पता लग ही गया होगा ना कि आर्यन दत्त का क्या रोल है, नजमुल हुसैन शांतो का क्या रोल है और क्या क्या चेंजेस कर सकती है टीम है, वो वाला सीन है, ठीक है। टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में। चलिए मैं टीम दिखा देता हूँ। देखिए इस मैच में मेरा इन्वेस्टमेंट होने वाला है लीग इलेवन पे, तो अगर आप ड्रीम इलेवन पे खेल रहे हो तो मेरी टीम मत लगाना, मैं पहले ही क्लियर कर देता हूँ, क्योंकि होता क्या है ना, ड्रीम इलेवन पे आपको पता है एक बैट्समैन के साथ टीम बन जाती है, बिल्कुल बनेगी, लेकिन मैं नहीं चाहता हूँ कि एक बैट्समैन के साथ मैं खेलूँ, मैं खेलूँगा लॉजिकल वे में। तो मेरा इन्वेस्टमेंट होगा लीग इलेवन पे, और आपको भी मैं यही सजेस्ट करूँगा कि आप भी लीग इलेवन पे इन्वेस्टमेंट करना।
बहुत अच्छा ऐप है, जीएसटी फ्री है, सबसे कम एंट्री फीस है। अब तो फिर भी जीएसटी आने के बाद थोड़ी बहुत इंक्रीज हुई है, वरना इससे कम एंट्री फीस तो किसी की थी ही नहीं। तो डिस्क्रिप्शन के लिंक से डाउनलोड कर लेना जिन्होंने नहीं किया है। चलिए टीम देखते हैं। सबसे पहले विकेट कीपिंग में ले देखिए टीम पहले बैटिंग करती है बांग्लादेश, तो मैं लेने वाला हूँ लिटन दास की मुशफिक में से किसी एक को। बाकी अभी के लिए एडवर्ड को पिक किया है। बैटिंग में आ जाइए। बैटिंग में आने के बाद यहाँ पे मैंने पिक किया है सबसे पहले महमूदुल्लाह को। देखिए अगर आप ड्रीम पे खेलोगे ना तो आप आराम से एक प्लेयर को ले लो, जैसे कि किसी को भी ले सकते हो, किसी को भी। लेकिन यहाँ पे क्या होता है ना, मैं तीन ले रहा हूँ तो सामने वाले को भी तीन लेने ही पड़ेंगे, वरना टीम कैसे बनेगी उसकी। ड्रीम पे ये नहीं है, ड्रीम पे तो भाई किसी को भी लो, वो वो लक फैक्टर वाला कॉल आ जाता है। सब ले लेंगे महमूदुल्लाह को, सारे बॉलर ले लेंगे, सारे ऑलराउंडर ले लेंगे। इतना तगड़ा कंपटीशन कि हारने के चांस जीतने से ज़्यादा है, इसलिए मैं वहाँ पे खेलूंगा नहीं, ठीक है। तो महमूदुल्लाह को मैंने पिक किया है, शांतो को पिक किया हुआ है। शांतो हालांकि आउट ऑफ फॉर्म है, बट स्टिल मैं इनके साथ जाने वाला हूँ। और उसके अलावा तंजीत और आ, मैक्स ओडोड में से मैं उसको लूँगा जिसकी टीम पहले बॉलिंग करेगी। फिलहाल के लिए मैंने तंजीत को लिया हुआ है, क्योंकि तंजीद जो है ना, मतलब बांग्लादेश को मैं थोड़ा प्रेफर कर रहा हूँ विनिंग के बेस पे। बस डे लीड है important player, Mehidy Hasan Miraz important player, Colin Ackermann और शाकिब अल हसन। इन चारों ऑलराउंडर्स को लिया और चारों बेस्ट है, किसी को भी हटाना मत। बाकी आपकी मर्जी, आप चाहो तो हटा सकते हो शाकिब अल हसन जैसे प्लेयरों को भी। लोगान वैन बीक एक बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर, शरीफुल इस्लाम एक बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर और आर्यन दत्त एक बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर। आर्यन दत्त की जगह आप चाहो ना तो फॉर एग्जांपल के लिए हस नसूम को, हाँ नसूम को ले सकते हो, नसूम बहुत अच्छा प्लेयर है और मैं भी ले लूँगा। अगर बांग्लादेश की पहले बॉलिंग आ गई ना तो मैं कंफर्म लूँगा, नसूम को मैं कंफर्म लूँगा अगर बांग्लादेश की पहले बॉलिंग आ गई तो, क्योंकि पहले बॉलिंग आ गई तो भाई ये दस ओवर तो कन, मतलब कंफर्म तो नहीं बोलूँगा, लेकिन थोड़ा सा भी स्लो विकेट हुआ तो इनके ओवर नहीं कटेंगे और सब राइट ही राइट ही बढ़े पड़े, तो ये वाला सीन है। बाकी देखिए नसूम अहमद हमारा ट्रम्प कार्ड है, लेकिन अकॉर्डिंग टू कंडीशन में लेने वाला हूँ, अभी के लिए मैं नहीं ले रहा हूँ, बाकी अगर मैं लूँगा तो मैं इन्फॉर्म कर दूंगा, कोई दिक्कत नहीं। ये मेरी टीम है, कैप्टन मेरे रहने वाले हैं शाकिब अल हसन, वाइस कैप्टन मेरे रहने वाले बस डे लीड है। चेंजेस जो भी होंगे टीम में इन्फॉर्म कर दिए जाएंगे। अगर आप चाहते हो यहाँ पे मुशफिक को लेना ले सकते हो, चाहते हो लिटन को लेना बिल्कुल ले सकते हो। Captain Shakib, vice captain Bas de Leede है। जो भी चेंजेस होंगे टेलीग्राम पे इन्फॉर्म कर दूंगा। और ये वाला मैच आप लीग इलेवन पे ही खेलोगे तो बेहतर होगा, क्योंकि देखिए मैं अगर तीन बैट्समैन ले रहा हूँ तो सामने वाला भी तीन ही लेगा, मैं तीन बॉलर ले रहा हूँ तो सामने वाले को भी तीन लेने पड़ेंगे, और यहाँ पे जीतना ओपोनेंट के लिए बहुत मुश्किल हो जाता है, क्योंकि लॉजिकल वे में मुझे हराना बहुत मुश्किल है, ये तो कंफर्म है। जब कोई इलॉजिकल मैच होता है तो मेरी टीम का हारना भी कंफर्म होता है, वो भी आपको पता ही होगा। तो ये मेरी टीम है, बाकी जो भी चेंजेस होंगे मैं टेलीग्राम पे इन्फॉर्म कर दूंगा, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, जरूर ज्वाइन कर लेना, ठीक है। थैंक यू दोस्तों इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।